निश्चित तौर पर किसी भी संस्था के जीवन में पंद्रह साल एक अहम पड़ाव है। किसी संस्था के लिए पंद्रह साल यानी डेढ़ दशक का सफ़र एक अहम पड़ाव है, ख़ास तौर पर उस संस्था के लिए जिसने अपने पंद्रह साल की इस यात्रा में बहुत सारे उतार चढ़ाव देखे। ये सौभाग्य है कि वेबदुनिया, जिसने हिंदी का परचम थामकर इंटरनेट की दुनिया में एक अलग पहचान कायम की, उसके युवा साथियों के साथ इस यात्रा को साझा करने का अवसर मिला। अब जब हम पंद्रह साल की इस यात्रा पर ठिठक कर देखते हैं तो हमें लगता है कि ये पंद्रह साल कैसे गुजर गए पता नहीं चला। ऐसे भी अवसर आए जब हमें पता नहीं था कि ये यात्रा आगे यहाँ से कहाँ तक जाएगी, कहाँ जाकर पहुँचेगी। लेकिन इंटरनेट पर हिंदी को देखना जितना रोमांचकारी था, इस यात्रा के साथ जुड़ना और वेबदुनिया के साथियों के साथ मिलकर वेबदुनिया में कुछ ऐसे प्रयोग करना जिसके बारे में किसी ने सोचा भी नहीं हो, निश्चित ही एक बेहतरीन अनुभव रहा है। एक ऐसा समय जब इंटरनेट पर अंग्रेजी के अलावा किसी और माध्यम के बारे में सोचा नहीं जा रहा था, तब कुछ साथियों ने मिलकर कुछ ऐसा रच डाला जिसको आज बहुत बड़ा माना जा रहा है। उस वक्त एक पत्रकार के रूप में नई दुनिया में काम करते हुए मैंने भी ये सोचा था कि ये पता नहीं क्या है जहां बहुत सारे इंजीनियर मिलकर कंप्यूटर पर कुछ दिखाने की कोशिश करते हैं। वेबदुनिया के साथ मेरी ये यात्रा कुछ समय पार्ट टाइम कुछ काम के जरिए प्रारंभ हुई, लेकिन निश्चित तौर पर बाद में वेबदुनिया जीवन का एक अहम और बड़ा हिस्सा बन गया। वेबदुनिया की सबसे खास बात यह है कि यहाँ लोगों ने न केवल अपने सपनों को देखा बल्कि उन्हें शिद्दत के साथ जिया। जब आप लेखों में और किसी की जीवनी में, आत्मकथाओं में पढ़ते हैं कि उन्होंने कैसे शिद्दत के साथ अपने सपने को पूरा करने के लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया, वो एक अलग बात होती है। लेकिन जब आप उसको स्वयं होता हुआ देखते हैं तो उस यात्रा से गुजरना निश्चित तौर पर एक बहुत अहम अनुभव होता है। वेबदुनिया ने अपने इन पंद्रह सालों में तकनीकी, संपादकीय और भाषाई अनुवाद के क्षेत्र में नित नए कीर्तिमान कायम किए हैं। एक अलग सोच, एक अलग विचार कि कैसे हम भाषाओं को इंटरनेट पर अहम स्थान दिला सकते हैं। जब अहम मीटिंगों में, बैठकों में ये बात होती कि अगर हम अंग्रेजी को साथ में जोड़ें तो शायद हम अपनी रफ्तार को आर्थिक आधार पर बढ़ा सकते हैं, लेकिन हमने उस सस्ते आसान विकल्प को चुनने की बजाय कठिन संघर्ष की उस राह को चुना जहां पर भाषा के इस परचम को अधिक मजबूती के साथ थामे रखना बहुत चुनौतीपूर्ण था। लेकिन खुशी इस बात की है कि इन तमाम चुनौतियों का सामना करते हुए भी वेबदुनिया ने पूरे साहस के साथ, पूरी निष्ठा के साथ इस यात्रा को इस मुकाम तक पहुंचाया है। और मुझे विश्वास है कि जिस पल का इंतजार करने के लिए यात्रा अब तक होती रही, भाषाओं के वर्चस्व को इंटरनेट पर स्थापित करने के उस सपने को साकार होते हुए देखने का समय अब आया है। और जिस कठिन राह को हमने चुना था पथरीली राह को लक्ष्य तक पहुंचने के लिए, उस राह से गुजरकर निश्चित तौर पर अब हम उस महापथ की ओर बढ़ने वाले हैं जहां से अब तक के संघर्षों का, अब तक के समर्पण का, अब तक के त्याग का फल मिलना शुरू होगा। इस यात्रा में जिन सभी ने योगदान दिया है उसकी वजह से ये यात्रा यहाँ तक पहुंची है। उनकी कड़ी मेहनत, लगन और निष्ठा की वजह से वेबदुनिया के साथी, वेबदुनिया की टीम वो सब हासिल कर पाई जो आज हम सामने होता हुआ देख रहे हैं। एक ऐसा समय था जब इंटरनेट पर शब्द टूटे हुए दिखाई देते थे, डायल अप कनेक्शन थे, उससे वेबदुनिया के साथियों को ही कनेक्ट करना बड़ा मुश्किल होता था, तो बाहर इसे कौन देख रहा है, इस खबर को कौन पढ़ रहा है, ये पता ही नहीं चल पाता था। आज वो समय है जब आपको ठीक ठीक पता होता है कि दुनिया के किस कोने से कौन व्यक्ति वेबदुनिया की किस सामग्री को पढ़ रहा है। एक ऐसा समय जब लगातार दुनिया तकनीकी क्षेत्र में लगातार बदल रही है, तब हम पाठकों के और करीब पहुंच पाएंगे। डिजिटल जो माध्यम है वो ज़्यादा वैज्ञानिक माध्यम इस मायने में है कि आपकी आवश्यकता के अनुरूप सामग्री आप वहां पर जाकर पढ़ सकते हैं। टेलीविजन और अखबार से इतर एक ऐसी दुनिया रची गई है जहां पर जो उपयोग करता है वो सबसे बड़ा है, और इसीलिए फेसबुक और ट्विटर आज इतने बड़े हो गए हैं क्योंकि वहां सब कुछ लिखने, कहने, सुनने की वो आज़ादी है जो शायद अन्य माध्यमों में नहीं है। निश्चित तौर पर इसके बावजूद संपादित माध्यमों की अहमियत बनी रहेगी और उस माध्यम के सहारे ही वेबदुनिया ने आज अपनी ये पहचान कायम की है। वेबदुनिया की ये यात्रा अधिक मजबूती के साथ यहाँ से आगे बढ़ेगी। आप सबकी शुभकामनाओं के लिए आभारी हैं और आप सबको इस यात्रा के इस पड़ाव पर बहुत बधाई।